नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज दिन भर की तमाम बड़ी खबरों के इस छोटे से वीडियो में। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। खड़गे बोले, मोदी भगवान के जैसे दर्शन देते हैं, राम मंदिर और बीच पर जाकर फोटो सेशन कराते हैं, लेकिन मणिपुर नहीं आते। जी हां दोस्तों, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने शनिवार को कहा कि मणिपुर में दुर्भाग्यपूर्ण घटना हुई, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी वहां नहीं गए। वे राम मंदिर साइट या बीच पर जाते हैं और फोटो सेशन कराते हैं। वे मुंबई या केरल जाते हैं, हर जगह जाते हैं, आप उनकी फोटो हर जगह देख सकते हैं। वे इस तरह फोटो खिंचवाते हैं जैसे भगवान दर्शन दे रहे हों, लेकिन यह महापुरुष मणिपुर क्यों नहीं जाता है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, राशन घोटाला मामले में टीएमसी नेता की हुई गिरफ्तारी, रेड डालने गई ईडी की टीम पर कल पार्टी समर्थकों ने हमला कर दिया था, दावा एक हजार लोगों ने घेरा था। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल में कोरोना के दौरान कथित तौर पर हुए हजारों करोड़ रुपए के राशन घोटाले में ईडी ने शनिवार को एक और टीएमसी नेता शंकर अध्य को गिरफ्तार किया है। जांच एजेंसी ने शुक्रवार को भी एक अन्य आरोपी टीएमसी नेता शेख शाहजादा को गिरफ्तार किया था। ईडी ने पांच जनवरी को राशन घोटाले के सिलसिले में राज्य में पंद्रह ठिकानों पर छापा मारा था। टीम नॉर्थ चौबीस परगना जिले के संदेश खाली गांव में शेख शहजादा और शंकर अध्य के घर भी रेड डालने गई थी। इस दौरान उन पर इन नेताओं के समर्थकों ने हमला कर दिया था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम और इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग पर मल्लिकार्जुन खड़गे ने साफ कर दिया अपना रुख। जी हां दोस्तों, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने शनिवार को कहा कि वह 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होंगे या नहीं, इस पर वह बहुत जल्द फैसला करेंगे। खड़गे और पार्टी की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी को इस कार्यक्रम के लिए आमंत्रित किया गया है। कांग्रेस ने इससे पहले कहा था कि समारोह में शामिल होने को लेकर उनके फैसले के बारे में सही समय पर अवगत करा दिया जाएगा। उनके अलावा लोकसभा में कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी को भी समारोह के लिए आमंत्रित किया गया है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, ज्ञानव्यापी सर्वे रिपोर्ट मामले में 24 जनवरी को आएगा फैसला, एएसआई ने दाखिल किया था प्रार्थना पत्र। जी हां दोस्तों, वाराणसी अदालत 24 जनवरी को फैसला करेगी कि मामले में पक्षकारों को ज्ञानव्यापी मस्जिद पर एएसआई रिपोर्ट प्रदान की जाए या नहीं। ज्ञानव्यापी सर्वे रिपोर्ट मामले को लेकर कोर्ट ने 24 जनवरी की तारीख तय की है। 24 जनवरी को अब रिपोर्ट सार्वजनिक करने पर फैसला किया जाएगा। एएसआई की रिपोर्ट सार्वजनिक न करने के लिए प्रार्थना पत्र दाखिल किया गया था और इस प्रार्थना पत्र पर कोर्ट ने चौबीस जनवरी की तारीख दी है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, एमपी यूपी में सुबह बारिश, राजस्थान में अलर्ट, पंजाब समेत 16 राज्यों में घना कोहरा, कई ट्रेन फ्लाइट्स लेट, यूपी में स्कूलों की टाइमिंग बदली। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बिहार के कुछ शहरों में शनिवार सुबह बरसात के साथ शुरुआत हुई। बारिश की वजह से यहां ठंड बढ़ गई। राजस्थान के माउंट आबू में शनिवार सुबह तापमान चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विभाग ने मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश समेत देश के ग्यारह राज्यों में बारिश का अलर्ट जारी किया है। वहीं दोस्तों पंजाब, हरियाणा समेत उत्तर और मध्य भारत के सोलह राज्यों में घने कोहरे की स्थिति बनी हुई है। भोपाल, लखनऊ, जम्मू, अजमेर समेत सत्रह शहरों में शनिवार सुबह विजिबिलिटी 200 मीटर से भी कम रह गई। इसकी वजह से 125 से ज्यादा ट्रेनें लेट चल रही है। वहीं दोस्तों दिल्ली, राजस्थान समेत उत्तर भारत के एयरपोर्ट से उड़ने वाली 50 से ज्यादा फ्लाइट्स डिले है। वहीं दोस्तों, भीषण सर्दी को देखते हुए उत्तर प्रदेश, दिल्ली एनसीआर के स्कूलों की टाइमिंग बदल दी गई है। राजस्थान में जयपुर के सरकारी और निजी स्कूलों में आठवीं क्लास तक की ठंड की छुट्टियां तेरह जनवरी तक बढ़ा दी गई है। सीकर में भी पंद्रह जनवरी से स्कूल खुलेंगे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, आदित्य एल वन स्पेसक्राफ्ट कुछ देर में लैग्रेंज पॉइंट पर पहुंचेगा। 126 दिन में 15 लाख किलोमीटर का सफर तय किया। ये सूर्य की स्टडी करेगा। जी हाँ दोस्तों, इसरो का आदित्य एल वन स्पेसक्राफ्ट 126 दिन में 15 लाख किलोमीटर का सफर तय करने के बाद सन अर्थ लैग्रेंज पॉइंट वन एल वन तक पहुंच जाएगा। आज शाम करीब चार बजे इसके हेलो ऑर्बिट में पहुंचने की उम्मीद है। दोस्तों यह मिशन पांच साल का होगा। स्पेसक्राफ्ट में 440 एन लिक्विड अपोजी मोटर लगी है, जिसकी मदद से एल वन को हेलो ऑर्बिट में भेजा जाएगा। यह मोटर इसरो के मार्स आर्बिटर मिशन एमओएम में इस्तेमाल की गई मोटर के समान है। इसके अलावा आदित्य एल वन में आठ बाईस एन थ्रस्टर और चार दस एन थ्रस्टर हैं, जो इसके ओरिएंटेशन और ऑर्बिट को कंट्रोल करने के लिए जरूरी हैं। यानी कि दोस्तों इसमें इतनी भारी मात्रा में मशीनें और इतनी शक्तिशाली मशीनें लगाई गई है कि जो इसके पांच साल के मिशन को सक्सेसफुल बनाने के लिए पर्याप्त हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, 177 यात्रियों को लेकर उड़ रहे प्लेन का दरवाजा उड़ा, 16,000 फीट की ऊंचाई पर प्रेशर घटा, ऑक्सीजन मास्क खुले, पूरी फ्लीट की उड़ानें रद्द। जी हां दोस्तों, अमेरिका में अलास्का एयरलाइंस की बोइंग सात सौ सैंतीस नौ मैक्स फ्लाइट के साथ शनिवार को बड़ा हादसा होते होते रह गया। पोर्टलैंड के कैलिफोर्निया के ओरेंटियो जा रहा प्लेन टेक ऑफ के बाद जब सोलह पॉइंट बत्तीस हजार फीट की ऊंचाई पर पहुंचा तो विमान का दरवाजा टूटकर हवा में उड़ गया। यह प्लेन का इमरजेंसी एग्जिट डोर था। दरवाजा उखड़ने से बगल की सीट पर बैठे बच्चे की शर्ट फट गई। वहीं कुछ पैसेंजर्स के फोन भी हवा में उड़ गए। हालांकि बच्चे की मां ने उसे प्लेन से बाहर गिरने से बचा लिया। इसके बाद विमान की इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई। एयरलाइंस ने इस घटना के बाद बोइंग सात सौ सैंतीस नौ के सभी विमानों की उड़ान पर रोक लगा दी है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अंबाती रायडू ने वाईएसआर कांग्रेस पार्टी छोड़ी, आठ दिन पहले ही ज्वाइन की थी, सोशल मीडिया पर जानकारी दी। जी हां दोस्तों, पूर्व भारतीय क्रिकेटर अंबाती रायडू ने महज आठ दिन में ही युवाजन श्रमिक रायथू कांग्रेस पार्टी यानी कि वाईएसआरसीपी छोड़ दी है। साथ ही उन्होंने राजनीति से दूर रहने का भी फैसला किया है। उन्होंने इसकी जानकारी अपने ऑफिशियल एक्स अकाउंट पर दी। रायडू ने अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस को ज्वाइन की थी इस पार्टी को और अपना राजनीतिक सफर भी शुरू किया था, लेकिन रायडू ने महज कुछ दिन बाद ही इस पार्टी को अलविदा कह दिया और राजनीति से भी कुछ दिन के लिए ब्रेक लेने का फैसला किया है। तो दोस्तों यह थी आज दिन भर की तमाम बड़ी खबरें। अगर दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। साथ ही दोस्तों हर रोज सुबह और शाम को मुख्य समाचारों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।